जय हिंद दोस्तों, मैं Ramlal prasad मौर्य उपस्थित हुए एक नया वीडियो लेकर, जिसमें मैं आपसे बात करने वाला हूं bihar police 8415 सिपाही भर्ती को लेकर। छः सात महीना, अब आठ महीना होने को है एग्ज़ाम हुए। जैसा कि आपको पता है कि मार्च में चौदह और इक्कीस मार्च को इसका एग्ज़ाम हुआ था और आज आठ और नौ नौ October है आज, अब तक रिजल्ट नहीं आया। इसको लेके हम लोगों ने एक प्रयास करा था आप सबों के सहयोग से। हमने बताया था कि इसको लेके क्या अप्रोच रखा जा सकता है। हमने आप कल हमने बात किया था इसको लेके। तो कल के जो twitter campaign जो हुआ था, कल का जो twitter campaign हुआ था, उसको लेके हम आज बात करने वाले हैं कि उसका क्या प्रभाव रहा। हम हम लोगों ने जो twitter campaign ऑर्गेनाइज़ किया, आयोजित किया, उसका क्या प्रभाव रहेगा और क्या प्रभाव पड़ा है। तो कई एक मीम्स और कई ट्वीट जो कल हुआ है, जो समाचार पत्र का सुर्खी बना है, आप दैनिक भास्कर देखें या कई एक और समाचार पत्र भी देखे होंगे, टाइम्स now का जो ये हम लोगों ने देखा है, और भी कई एक समाचार पत्र में इसको लेके न्यूज़ छपा है। जो डिजिटल मीडिया है उस पर आपका न्यूज़ छपा है। आप लोगों ने जो कैंपेन किया है, हम लोगों ने जो कैंपेन किया है, इसका प्रभाव ज़रूर देखने को मिलेगा। और सिपाही भर्ती को लेके जो सी एस बी सी अब तक सोई थी, निश्चित रूप से उनके उसके कान खड़े होंगे और रिजल्ट को लेकर कुछ पॉजिटिव अप्रोच निकल कर आएगा। क्योंकि कई बार हम लोगों ने देखा है इसके प्रभाव के रूप में, twitter campaign के रूप में, जैसे इससे पहले रेलवे का आप लोगों ने देखा होगा, उसका भी काफ़ी पॉजिटिव ये इम्पैक्ट पड़ा था। इसका भी अभी चौरासी सौ पंद्रह सिपाही भर्ती को लेके जो हम लोगों ने एक कयास लगाया था कि भाई तीस सितंबर को जो रिजल्ट आ जा रहा आ जाएगा, इसको लेके कई एक साथियों ने भी इस पे कहा, हम लोगों ने भी कहा था कि हाँ भाई रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन कुछ एक कारण से रिजल्ट नहीं आ पाया। तो इसको लेके हम लोगों ने प्लान करा कि भाई एक आठ October को एक twitter campaign हो जिसमें हम लोग बात रखें अपना, और जो आम स्टूडेंट है, जो आम छात्र हैं, जो सुदूर गांव देहात इलाके से बिलोंग करते हैं, जिनको जिन तक ये सूचना नहीं पहुंच पाती है, तो ऐसे ऐसे लोगों को भी हम लोगों ने इस कैंपेन में शामिल रखा और कल एक सफल twitter campaign हम लोगों ने करा है। तो इसका प्रभाव ये हो सकता है कि जैसे आयोग की जब नींद खुलेगी, मतलब ये देखकर, तो हो सकता है कि क्या सप्ताह दो सप्ताह के अंदर में रिजल्ट दे दे या एक दो दिन में भी वैसा पॉसिबल है, मतलब एक अनुमान। हालांकि देखिए गवर्नमेंट इस पे क्या रुख रखती है, चूँकि अभी ये क्या बोलते हैं दुर्गा पूजा का ये चल रहा है और उसके बाद पंचायत का चुनाव भी चल रहा है, लेकिन इसके बावजूद चूँकि धैर्य का एक सीमा होता है, वो जवाब दे रहा है। तो अब देखिए क्या करता है आयोग, एक दो दिन में इसका आपको फिगर क्लियर होगा तो हम आपको अपडेट करेंगे कि क्या इसका परिणाम रहा।
लेकिन अब तक जो सिनेरियो रहा है, आप निश्चित रूप से हम लोग काफ़ी सफल रहे हैं इसमें, इस कैंपेन को लोगों तक पहुंचाने में। इस बीच आप लगे रहिए, अपना पॉजिटिव अप्रोच बना कर रखिए और जो भी है जैसे आगे मान लीजिए कि इसके अलावा भी S S C G D है और बिहार से संबंधित और भी एग्ज़ाम्स है, उसको लेके आप तैयारी करते रहें और हमारी शुभकामनाएं हैं कि आप सफल हों, कहीं ना कहीं एक सीट आप अपना पक्का करें। बिहार एसएससी ये एसएससी जीडी हो या bihar police 8415 हो या फिर बिहार दारोगा की, बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो बिहार दारोगा का फॉर्म फिलअप किए हैं, आप उसमें भी अपना प्रयास करें और निश्चित रूप से आप सफल होंगे। जय हिंद।